हेलो फ्रेंट्स वेलकुम तो मैं चैनल नोईट आज मैं न्यू रिकूट्मेंट के साथ आया हूं और जो कि DRDO की एक सबसेडियरी है जो कि है ITR Integrated Test Range यहां पर Apprenticeship के लिए निकला है graduate Apprentices और डिप्लोमा दोनों के लिए निकला है आपर तो जो यह Apprenticeship है वो वन येर के लिए है और यह जो Apprenticeship होगी आपकी वो ओडिसा में रही तो यहां पर टॉटल वेकेंसी है जैसे कि आप देख सकते हैं गैजूएड अपरेंटिस के लिए यहां पर कंप्यूटर साइंस के टॉटल 22 वेकेंसी है Electronics Engineering वालों के लिए 25 वेकेंसी है Electrical Engineering वालों के लिए 5 वेकेंसी है Mechanical Engineering वालों के लिए 3 वेकेंसी है B Tech in Civil Engineering वालों के लिए 1 वेकेंसी है Aerospace Engineering वालों के लिए 2 वेकेंसी है और जो लेबरेरी साइंस वाले हैं उनके लिए टू वेकेंस की है और यहां पे आपको 9000 पर मद स्टैपेंट दिया जाएगा फिर जो डिपलोमा है यानि की टेक्नीशन अप्रेंटिशिप यहां पे कम्पूटर साइंस वालों के लिए 23 है और इलेक्रोनिक इंजिनिंग वालों के लिए 23 इलेक्टिकल इंजिनिंग वालों के लिए 5 मेकैनिकल इंजिनिंग वालों के लिए 3 और सेवल इंजिनिंग वालों के लिए टू वेकेंसी है और यहां पे टेक्नीशन अप्रेंटिशिप वालों के लिए 8000 स्टैपेंट दिया जाएगा और यहां पर आपका जो शेलेक्शन पॉसीज़र है यहां पर यह टामन कंडिशन दे रखा है आपको अप्लाई करने से पहले जो कि है सबसे पहले आपको mhrdnets.gov.in में आपको रेजिस्टर करना पड़ेगा उसके बाद यह आप अप्लाई कर सकते हैं उसके बाद आप 2017-18-19 पास्ट वाले स्टुडेंट होने चाहिए अगर आपने 2017 से पहले अपने अपना बी बीटा के डिप्लोमा कंप्लेट कर रखा है तो आप अप्लाई नहीं कंप्लेट की हो यह तीन कंडिशन आपको आपकी होनी चाहिए तब यह आप अप्लाई कर सकते हैं और यह जो आपका अप्लिट आफ ट्रेनिंग रहेगा वो 12 मंस के लिए रहेगा और जो कि यह जो आप्लिकेशन स्टार्ट हो रहा है यह है एक नॉमबर टुठाओ नैटिन से स्टार्ट हो रहा है जो कि 20 नॉमबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं शाम के साढ़े पांच बजे तब और अगर आपको और भी कुछ इंफोर्मेशन या डाउट है आप प्लीज में को कमेंट बॉक्स में भूस सकते हैं मैं उसका जोरू से जोरू या जल्दी से जल्दी रुपाई करने की कुशिश करूंगा प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो सुलाता रहोंगा थैंक